Hello friends, welcome to my YouTube channel rahuldhamija classes। आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे topic 10 of unit 8 that is promotion mix. So mainly इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं promotion mix होता क्या है और कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं promotion mix के। ओके, सो जो आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, चांसेस यही है कि वो आपको एलिमेंट्स में से ही मिलेगा promotion mix के। ओके, सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने फर्स्ट 4 यूनिट्स नहीं करी हैं तो वो भी कर लीजिएगा, वो मैंने Unacademy प्लेटफॉर्म पर डाल रखी हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, सो टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। ओके, सबसे पहले बात करते हैं promotion mix है क्या। ओके फ्रेंड्स, मान लो कि एक प्रोड्यूसर ने, मैन्युफैक्चरर ने एक नया प्रोडक्ट, एक इनोवेटिव प्रोडक्ट लॉन्च किया है मार्केट के अंदर। ओके, अगर मैं कहूं कि उसने इनोवेटिव प्रोडक्ट लॉन्च किया है, क्या उसके जो प्रोडक्ट की डिमांड है वो साथ के साथ ही क्रिएट हो जाएगी? क्या जो कंज्यूमर है, जो कस्टमर है, वो साथ के साथ ही उसका प्रोडक्ट खरीदना स्टार्ट कर देंगे? नहीं। तो उनको पता कैसे लगेगा कि उसने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है? तो उसको पता लगेगा किस तरह से, प्रमोशन के थ्रू। अगर वो प्रोड्यूसर, मैन्युफैक्चरर प्रमोशन करेगा अपने प्रोडक्ट का, तभी उन कंज्यूमर्स को, कस्टमर्स को पता लगेगा कि एक नया प्रोडक्ट मार्केट के अंदर लॉन्च हुआ है, तभी वो डिमांड कर सकेंगे जब उनको इन्फॉर्मेशन होगी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। ओके, सो वो promotion mix कौन कौन से हैं, जो मैन्युफैक्चरर जो प्रमोशन यूज करेगा, promotion mix का यूज करेगा, वो कौन कौन से होंगे, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे इस वीडियो के अंदर। Okay, the promotion mix refer to the blend of several promotion tool. तो promotion mix क्या है? देखो, promotion mix नाम से रिकमेंड हो रहा है, promotion mix मतलब प्रमोशनल टूल का मिक्सचर। ओके, अब ये मिक्स किस किस चीज का है? तो सेवरल टूल्स होते हैं प्रमोशनल टूल, उनको हम इंक्लूड करके, मिक्स करके यूज करेंगे तो उसको हम कहेंगे promotional mix. Okay, by the business to create and maintain and increase the demand of goods and service. तो इनका यूज किस लिए किया जाता है? ताकि हमारे गुड्स और सर्विस की जो डिमांड है वो इंक्रीज होए। ओके, कस्टमर ज्यादा से ज्यादा डिमांड करे, इसलिए हम प्रमोशनल मिक्स का यूज करते हैं। The fourth element of fourth, of the fourth piece of marketing mix is the promotion. तो आपको पता होना चाहिए कि फोर्थ एलिमेंट जो promotion mix, जो प्रमोशन है वो हमारा फोर्थ एलिमेंट है फोर्थ पीस का। I think आपने वो पीस देख लिए होंगे, फोर्थ पी और seven P marketing mix, marketing और सर्विस मिक्स के। Okay, that focus on creating the awareness and persuading the customer to initiate the purchase. तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहता है? मेन ऑब्जेक्टिव इसका यही रहता है कि डिमांड को क्रिएट करना और कस्टमर्स को परसुएड करना ताकि वो एक्शन ले, जो प्रोडक्ट है उसको परचेज करे। Okay, the promotion mix is the integration of advertising, personal selling, sale promotion, public relation and direct marketing. तो मेनली इसके एलिमेंट्स कौन कौन से हैं? इसके एलिमेंट्स जो है एडवर्टाइजिंग है, पर्सनल सेलिंग है, सेल प्रमोशन है, पब्लिक रिलेशन है, डायरेक्ट मार्केटिंग है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से भी आ सकता है, which one of the one, which one is not the, which one of the following is not the element of promotion mix. तो उसमें से आपको चार से पांच एलिमेंट, चार एलिमेंट लिख के दे देंगे और एक एलिमेंट ऐसा होगा जो promotion mix का नहीं होगा, तो आपको सिलेक्ट करना होगा। एक चीज हमेशा याद रखना, यहाँ पब्लिक रिलेशन है। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, पब्लिसिटी को भी एलिमेंट मान के चलते हैं promotion mix का। हालांकि पब्लिसिटी जो है promotion mix का एलिमेंट नहीं है, वो पब्लिक रिलेशन का एक फॉर्म है। इस चीज को अपने माइंड में फिट कर लो कि जो पब, जो पब्लिसिटी है वो पब्लिक रिलेशन का एक फॉर्म है, ना कि वो सेपरेट एलिमेंट है। ओके, बहुत बार कंफ्यूजन होती है, इवन मेरे से भी हो जाएगी, होगी थी, बट ये आप चीज अपने ध्यान रखना कि जो पब्लिसिटी है वो पब्लिक रिलेशन का ही एक फॉर्म है। ओके, सो चलो डिस्कस करते हैं इन एलिमेंट्स के बारे में। सबसे पहला एलिमेंट है एडवर्टाइजिंग। मोस्ट कॉमन फॉर्म है एडवर्टाइजिंग। हम जनरली टेलीविजन पे देखते रहते हैं, न्यूज़पेपर्स में भी देखते हैं, तो इसके बारे में स्टडी करते हैं। The advertising is any paid form. सबसे पहले पहला तो ये एक पेड फॉर्म है। आप जब भी कोई एडवर्टाइजमेंट करनी होगी तो उसके लिए आपको पहले पे करना पड़ेगा, चाहे इवन सोशल मीडिया पे करनी हो या टेलीविजन पे करनी हो या न्यूज़पेपर वगैरह में, पैम्पलेट्स वगैरह में करनी हो। Of non personal presentation and promotion of goods and service. तो नॉन पर्सनल प्रेजेंटेशन है, हम कस्टमर के साथ कॉन्टैक्ट नहीं कर रहे इसके अंदर, हम सिर्फ एक अपनी एडवर्टाइजमेंट लॉन्च कर रहे हैं, जो कस्टमर सीन कर रहे हैं तो कर रहे हैं, नहीं कर रहे तो नहीं कर रहे। ओके, कोई कॉन्टैक्ट नहीं है प्रोड्यूसर और कस्टमर का। Through identify sponsor by the exchange of a fee, तो यहाँ पे फी देनी पड़ती है स्पॉन्सर्स को। Through advertising the marketers try to build a pull strategy. तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि जो एडवर्टाइजर्स होते हैं, जो मार्केटर्स होते हैं, वो कौन सी स्ट्रेटेजी यहाँ पे बिल्ड करते हैं? यहाँ पे पुल स्ट्रेटेजी। अब दो स्ट्रेटेजी होती हैं, एक होती है पुल और एक होती है पुश स्ट्रेटेजी। अब ये कौन कौन सी स्ट्रेटेजीज है एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। देखो पुश स्ट्रेटेजी क्या है। पुश स्ट्रेटेजी में क्या होता है, एडवर्टाइजर्स अपने प्रोडक्ट की डिमांड को, मतलब प्रोडक्ट को धकेलता है कस्टमर की तरफ। ओके, मतलब कि पुश कर रहा है प्रोडक्ट्स को ताकि वो कस्टमर खरीदे। ओके, फॉर एग्जांपल कि मान लो आप रिटेल स्टोर पे गए, ओके, या आप कोई जनरल स्टोर पे गए, आपको वहां पे डिस्काउंट शो किए जा रहे हैं ताकि आप उस प्रोडक्ट को खरीदो, आपको रिबेट दी जा रही है, सेल प्रमोशन करा जा रहा है, ओके, कि ताकि आप उन प्रोडक्ट्स को देखो और उनको खरीदो। ओके, आप घर से सोच के नहीं आए कि मैंने वो प्रोडक्ट खरीदना था, जबकि आप स्टोर्स पे गए, आपने डिस्काउंट स्कीम देखी, आपने रिबेट्स रिबेट्स अगर मिल रही थी वहां पे वो देखी, तो आपने प्रोडक्ट्स को खरीदने की कोशिश, मतलब कि इच्छा जताई। ओके, तो ये थी पुश स्ट्रेटेजी। जबकि पुल स्ट्रेटेजी में क्या है, पुल स्ट्रेटेजी में जो प्रोड्यूसर्स हैं वो आपको एडवर्टाइजमेंट शो करेंगे। आप एडवर्टाइजमेंट शो करने के बाद आपको क्या है, उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन मिलेगी। अब इंफॉर्मेशन मिली, आपके अंदर एक इच्छा आई कि मेरे को ये प्रोडक्ट खरीदना है, तो आप स्टोर्स पर गए, आप जनरल स्टोर पर गए, वहां पे जाके आपने डिमांड करी कि मेरे पास, आपके पास क्या ये प्रोडक्ट अवेलेबल है। तो इसका मतलब क्या है, आप घर से सोच के आए थे कि मेरे को ये प्रोडक्ट खरीदना है और आपने वहां पे जाके डिमांड की, तो this is a pull strategy. Okay, मतलब कि आप खुद चले आ रहे हो प्रोडक्ट की तरफ, ना कि आपको धकेला जा रहा है कि ये प्रोडक्ट ले लो आप। ओके, दोनों चीजों में डिफरेंस है, याद रखना। पुश स्ट्रेटेजी में क्या है, प्रोडक्ट्स आपको सेल किया जाता है, जबकि पुल स्ट्रेटेजी में आप प्रोडक्ट की डिमांड करते हो मैन्युफैक्चर उसके रिटेलर से या व्हाटएवर होलसेलर से। Okay, wherein the customer is instigated to try the product at least once. Okay, तो I think आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे ये चीज याद रखनी है आपको, जो the marketer tries to create a pull strategy in advertising. Okay, तो आ सकता है क्वेश्चन। चलिए अब बात करते हैं पर्सनल सेलिंग। अब नाम से रिकमेंड हो रहा है पर्सनल सेलिंग, मतलब कि door to door selling. Okay, आपके घर भी कभी आए होंगे, इवन जो पर्सनल सेलिंग करते हैं इसी चीज में आ जाते हैं कि सर्फ वगैरह लेके या जो भी है। तो this is the general जो पर्सनल सेलिंग की जाती है वो टेक्निकल प्रोडक्ट्स की की जाती है। ओके, This is one of the traditional form of promotional tool wherein the salesman interacts with the customer directly by visiting them. तो सेल्समैन क्या करते हैं, डायरेक्टली इंटरेक्ट करते हैं कस्टमर से। ओके, तो यहाँ पे फेस टू फेस इंटरेक्शन होता है कस्टमर और सेल्समैन के बीच। It is a face to face interaction between the company representative and the customers with the objective to influence the customer to purchase the product and service. तो वो घर आएंगे, वो आपके साथ इंटरेक्शन करेंगे, आपको बताएंगे, इसके फीचर्स बताएंगे कि आप खरीद लो, मार्केट से कम रेट पे दे देंगे। तो ये होता है पर्सनल सेलिंग। ओके, चलिए I hope आपको क्लियर होगा होगा। चलिए अब बात आती है सेल प्रमोशन। अब सेल प्रमोशन क्या है? अब कभी आप शॉप पे गए हो कुछ सामान खरीदने और आपने देखा हो कि एक पाउडर के, अ, डब्बे के साथ आपको सौंफ फ्री मिल रहा है। ओके, सो ऐसे ऐसे कहीं आपको प्रमोशन स्कीम मिलेगी, तो आप सोचते हो कि हाँ सही है, चलो अब खरीद लेता हूँ मैं। ओके, तो इस तरह का जो स्कीम्स चलाई जाती है उसको हम कहते हैं sale promotion schemes. Okay, the sale promotion is the short term incentive. ये शॉर्ट टर्म होते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होते। कि प्रोडक्ट की सेल राइज करने के लिए न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया है तो मैं उसके साथ एक सेल प्रमोशन स्कीम लगा देता हूँ ताकि लोगों को इसकी नॉलेज हो कि ये प्रोडक्ट है क्या। Given to the customer to have an increased sale for a given period. Generally, the sale promotion schemes are floated in the market at the time of festivals at the end of season. तो जनरली आपको जो स्कीम्स हैं ये फेस्टिवल्स के टाइम पे मिलेंगे। कहते हैं ना दिवाली ऑफर आया है, तो इस तरह की स्कीम्स जो है जनरली आपको, अ, फेस्टिवल्स पे ही मिलेगी। Discount, coupons, payback offers are some of the sale promotion schemes. तो कौन कौन सी सेल प्रमोशन स्कीम्स होती है? डिस्काउंट हो गया, कूपन्स हो गया, पेबैक ऑफर्स हो गया। Okay, these are the sale promotion schemes. चलिए अब बात करते हैं पब्लिक रिलेशन। अब पब्लिक रिलेशन क्या है? मतलब कि जहां पर हम बिजनेस कर रहे हैं वहां पर अपनी सोसाइटी के साथ, एम्प्लॉयज के साथ, कस्टमर के साथ रिलेशन मेंटेन करना। ओके, इसको हम कहते हैं public relation. The marketers try to build a favourable image in the market by creating relation with the general public. तो जनरल पब्लिक यहाँ पे सारी आ जाएंगी, एम्प्लॉयज भी आ जाएंगे, सोसाइटी भी आ जाएगा, कस्टमर भी आ जाएंगे। तो ये सब चीज़ें क्या है जनरल पब्लिक के अंदर इंक्लूड होती हैं। इनके साथ हमको रिलेशन मेंटेन करना है एक, ताकि हमारी एक फेवरेबल इमेज क्रिएट हो सके मार्केट के अंदर। The companies carry out several public relation campaign, uh, campaign, uh, campaigns with the objective to have a support of all the people associated with it either directly or indirectly. Okay, the publicity is one of the form of public relation. तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, जो पब्लिसिटी है वो एक फॉर्म है पब्लिक रिलेशन की, ना कि एलिमेंट है प्रमोशन मिक्स का। बहुत बार कंफ्यूजन क्रिएट होती है, तो इस चीज़ को आपको याद रखना है। That the company may use with the intention to bring newsworthy information to the public. Okay, तो पब्लिसिटी के थ्रू क्या है, हमारी एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट करने की कोशिश की जाती है। हालांकि पब्लिसिटी नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है, इसका दोनों इफेक्ट हो सकता है। अम, तो that the company may use with the intention to bring newsworthy information to the public. Okay, तो इससे क्या है, एक क्रेडिट, अ, वर्थीनेस क्रिएट होती है कंपनी की टुवर्ड्स द पब्लिक।
ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं डायरेक्ट मार्केटिंग। अब डायरेक्ट मार्केटिंग क्या है? डायरेक्ट मार्केटिंग आपको कभी डिफरेंट तरह के एसएमएस आए होंगे या ईमेल्स आए होंगे कंपनी की डायरेक्टली कि ये प्रोडक्ट लॉन्च किया हुआ है, इसके रिगार्डिंग सेल्स, तो इसको कहते हैं डायरेक्ट मार्केटिंग, जिसमें आपको डायरेक्टली परसुएट किया जा रहा है कंपनी के थ्रू कि आप इस प्रोडक्ट को खरीदो। Okay, With the intent of technology, companies reach customer directly without any intermediaries or any paid form. तो यहाँ पे इंटरमीडिएरीज का यूज नहीं किया जाता। The emails, text messages, fax are some of the tools of direct marketing. तो इसके क्या क्या टूल्स रहते हैं? ईमेल्स है, टेक्स्ट मैसेजेस है, फैक्स है, तो ये टूल्स रहते हैं डायरेक्ट मार्केटिंग के। The companies can send emails and messages to the customers if they need to be inform about the new offering of the sale promotion scheme. तो अगर कुछ नया कोई नए स्कीम कंपनी ने लॉन्च किया है तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे सकते हैं डायरेक्ट मार्केटिंग के थ्रू, या कोई और नया प्रोडक्ट लॉन्च किया तो उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देने के लिए डायरेक्ट मार्केटिंग का यूज किया जाता है। तो ये कुछ फाइव एलिमेंट्स थे promotion Mix के। तो जनरली इसमें से क्वेश्चन इतने देखने को आपको शायद ही मिल सकता है, हालांकि अगर लास्ट टेन ईयर्स को एनालाइज किया जाए तो एक के दो बार को ही क्वेश्चन आया हुआ है इसका, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं कह सकते, बट फिर भी as an important element of marketing mix, so ये नेसेसरी है कि इस टॉपिक को करना हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट था। सो आई होप आपको सारे के सारे जो एलिमेंट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। So thank you friends for listening and don't forget to subscribe my channel. अगर आप इंटरनेट कॉमर्स की या पेपर फर्स्ट की प्रिपरेशन करें, आने वाले टाइम में आपको पेपर फर्स्ट का भी एलिमेंट इसी चैनल पर मिलेगा। Hit like if you really enjoy the video and follow me on Unacademy if you are preparing for UGC NET Commerce. आप मुझे Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं ऑलरेडी फोर यूनिट्स डाल चुका हूँ, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। Thank you friends for watching.